माननिय क्षेत्र संगचालग जी, माननिय प्रांत संगचालग जी, माधहो स्मृतिन्यास्के, आदर्निय विश्वस्त शिर्मान गोतमभाई सम्राथ, उपस्थित नागरिक सज्जन माथाबगेनी. बैटकर इसलिए बोल रहा हूँ, सभा कि शिर्टा जार के अरुसाल मुझे खड़े होकर बोलना चाहिए, बोल भी सकता हूँ, पर उन्तों ये विश्वस्त भाषान का नहीं है, जो विश्वस्त यहां निमंद्रन पत्र में उल्लेखित किया गया है. वैश्विक संदर्भमे भारत की भूमी का, क्योंकि उसमें नया कुछ बहुत बताना है, ऐसा नहीं है. आप सब सुबुद्ध प्रबुद्ध लोग उस विशय को जानते हैं, उससे परिचित हैं और सोच सकते हैं. और 1857 के बाद बहुत बड़े पैमाने पर इस विशयों को लेकर अपने देश के महापुर्चों ने काफी व्यापक प्रबुद्धन समय समय पर किया है. अपने योगदान से विश्व को समुर्द बनाने वाला भी होता है. हमारे परम वयभों की गल्पना अकेले वयभों सम्पर्णब बनने की नहीं है. हमारे वयभों से विश्व का कल्याण हो. ऐसा वयभों को चाहिए. और इस हमारे प्राचीन दुर्ष्टी का सूत्र लेकर संद्ध काम करता है. जैसे जैसे शक्ती बढ़ती हैं ऐसे कार्य का दायरा व्यापक होता है और भाशा भी व्यापक बनती है. परुद्धु जब कार्य का दायरा बहुत छोटा था और कार्य इतना व्यापक नहीं था तब भी विचार तो यहीं था. संद्धा सब पूरा का पूरा डॉक्टर एडगवार नामक बीच का विस्तार है. और उन्नीस सो बीच में संदस्था पुना के पाच वर्ष पूर्वर नाटपूर के कॉंग्रेस अधिवेशन में प्रस्ताओं निहामक समिति के सामने डॉक्टर एडगवार ने दो प्रस्ताओं रखे दिये. दोनों उस समिते ने मननी किये. इसलिए नहीं कि तत्वशा उनका कोई बतवेद था. इसलिए कि उस समय उन्न प्रस्ताओं के भाशा को बोलना उन्होंने शायद उचित नहीं सम्झा. बाद में उन्न चाम बातों को और कॉंगरेस के द्वारा कहा गया है. एक प्रस्ताओं था संपूर्ण गोवशात्याबंदी का. और दुसरा था कि कॉंगरेस घोशित करे कि हमारा लक्ष भारत के लिए संपूर्ण स्वतंत्र थाका है. और स्वतंत्र भारत दुनिया के देश को फूंजी के चंगुल से मुक्त करेगा. दुनिया के देश को. यहने अर्था प्रधान व्यवस्था की एक जो जक्डन आजमानुगों कर रहे है. विश्वने सर्वत्त. उसके आज के सुरूप का अनुमान लगा कर तभी डाक्टर एडिवार्नी यह कहा था कि श्वतंत्र भारत को यह करना पड़ेगा. एक तरह से एक विश्वतक शेत्र में भारत की भूमिका का सुतोवाज. उसी समय उन्होंने कहा था इतना व्यापक, अंग्रिज में कहते हैं कैनवास, विचार पठल उनके सामने था. और इसलिए विश्वन मुझे ना आपको नया है. मुझे उस पर आपको भाशन देवी क अबश्चकता नहीं है. हम सब लोग उसका चिंतन करें. और चिंतन आपका चलता रहे. क्योंकि मुनुष्य का मन है, वो तो भटकते रहता है यह दुरुदा. तो मन लगा रहे है आपका उसी चिंतन में, इसलिए उस विश्वे के बारे में, जो मुझे आपको सबको मालूम है, वो मैं फिर एक बार आपके सामने दोरा रहा हूँ. उसको सुनते सुनते, आप इसका चिंकन कीजिए, और चिंकन के द्वारा कुछ करने की बाते निश्टित की. वैश्विक संदर्व में भारत की भूमिका क्या है? तो संदर्व कल कुछ और थे, आने वाले कल में कुछ और हो सकते हैं, जिसने जो विचार वेक्त किये जाएंगे, वो कल के संदर्व में कुछ बदले हुए लग सकते हैं, और आने वाले कल आपको लग सकता है कि ये विचार गलब थे, लेकिन ऐसा नहीं है, ये विचार सही या गलत नहीं है कि यह विचार आज के संदर्वम है इसना हमको जैनुए कर जो संदर्व नहीं थे वाज उपस्थी चाहिए इसलिए कुछ और सोचना पड़ता है और आज जो संदर्व है वो कायम रहेंगे ऐसा नहीं दूसरे आजाएंगे तो उसको बदलना भी प्रसुत है लेकिन आज के संदर्वमी में जो हम विचार करते हैं उसके विचार करने के लिए दुरुष्टी कौन सी है लक्ष कौन सा है और मार्गय प्रेसा है यह बाते नही अजका विश्वित संदर्व में यहने क्या है आज के विश्व कि स्थिती क्या है और आज के विश्व के आवश्यल्थ नहीं है अज हम कहते हैं कि बहुत बड़े विकसित विश्वमें हम रहते हैं जो मनुष्यों को पहले राहत नहीं थी वाज मिलती है अनेक रोगों के लिए दवाईय बिलती है अभी इस विश्व के अधुनित जीवन का अभी जिन तक नहीं पहुचा वहाँ पर इस स्थिती नहीं है जैसे बच्चे जन्म लेते हैं लेकिन सब के सब जीते हैं ऐसा नहीं बीच में ही मर जाते बड़े होने के पहले ही मर जाते उसका प्रमाण जहां इस विश्व की आधुनित्ता का स्पर्शन नहीं है वहाँ बड़ा है तो आज के विश्व में ये सुविधा मनुश्चों के लिए उपल अब्धा है जिस समुरुद्धी की कलपना सव वर्श हम नहीं कर सकते थे कि दो सो वर्श मेले हमने कलपना नहीं की थी कि पीने के लिए नदी का पानी घर बैठें टोटी में आ जाएगा है हमने कलपना नहीं कि बिना बोड़े बिना बैल कोई गाड़ी हमको इधर से उदर ले जाएगा कि यात्रा करना इतना आसान होगा कि सामान ने मुझे आवा यात्रा कर लेगा है कि मजल तर मजल करते हुए घां से दिल्ली जाने के लिए पंदरा दिन वीज दिन मेरा लगता था वह उन दो बंटे में जाके काम करके शाम को घर में बोजन इले वह अपस आ सकते हैं कि इस गति के हमने कलपनाई की थी उस सुविधा के हमने कलपनाई की थी तरह तरह की सुविधाएं और तरह तरह के भोगों से युप्त ऐसा सुविधा में उपभोग में जीवन मनुष्यों को आज प्राप्त है दूसरी बात है कि विश्व बहुत निकटा है पहले तो विश्वा में दूसरे कोने में क्या चल रहा है इसकी वारता भी किसी दूसरा कोई कोना है यह भी लोगों को मालों नहीं होता था बाद में लोग यात्रा करने लगे जहां जोंसे वगरे तो मुनुष्य सफर पर निकल गया कि तो फिर वह वापस आएगा इसका वरोसर नहीं था पर वापस आता था वह भी तीन-चार साल पास साल दस साल कि मार को बोलो की आत्रा इसी ही लंबी आत्रा है कि आज यह दूरिया नहीं रहिए कि पानीपत की लड़ाएं में क्या हुआ कि मराटों की प्राजय हो गई कि विजय हो गई कौम जिंदा रहे कौम मर गए इसकी वारता पूरा में आने के लिए पानीपत से महना भर से ज्यादा लगा कि आज ऐसा कुछ नहीं है कि अभी इमेल बजो पांच मिनट पाद उत्तर आता है कि दुनिया इतनी पास में आई है कि लोग आज वाशिंग्टन में कल पैरिस में हैं दो दिन यूलिट में रहकर परसों देली में वापस आ जाएक कि दुनिया इतनी पास में आई है कि एक दुसरे की रहन सान रीति रिवाज के पद्धती एक दुसरे का विच्छा अरतत्व ज्यान इतिहास अनेक दुनिया के देशों का भूगोल आदी बाते बहुत आसाली से परिचित भी होती है और एक दुसरे को प्रभावित भीकाती कि विश्व एक बहुत बड़ा ग्लोबल विलेज हैसा अंग्री दिन में बहुत निकड़ता है और विज्ञान और तकली की की जो प्रकती है उसके कारण कई बाते जो पहले असंभवती आसालों में मनुष्य आगे अगर बढ़ने लगा मनुष्य के भूतिक जगत के ग्या की हमारे साधनों से जितना अधिकतम विस्तार हो सकता है उतना हो गया है कि और है क्योंकि सारे ज्ञान के शित्र में अब जो उच्चतम ज्यान है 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 वह अब उपकरणों से या न्यानेरीयों से नहीं होता है वह अब चितन के द्वारा ओने लगा है अब घड़ित के समीकरण चलते हैं म् गपनाय चलती है और बाद में उनकी सिद्धता के लिए कुछ मिलता है कि यह खो जा जाता है, कभी मिलता है, कभी नहीं मिलता है, यहां तक नाम बढ़ गया है, और इसने बहुत को ऐसे कहने वाले आपको मिलेंगे, कि पहले से एक बहुत अच्छे, सुन्दर, नए विश्वों में हम लोग र ख़्याचित उससे अधिक बड़ावर के यह कहेगा, कि उपभोग तो सब प्रकार के मनुष्वों को उपलब्द है, लेकिन सर्वत्र समान उपलब्द नहीं है, भोगों के वितरण में विशमता है, और विशमता का कारण केवल साधन मरिया दित है, और इच्छाएं अनंत लोगों की इतना नहीं है, वितरण में अन्या है, जंगल का कानून दुनिया में चलता है, जिसके पास सामर्ग है, वो दुर्बन लोगों को उप्योग कर लेता है, और उनके पेट पर और गले पर पहर रखके मुनती की सु़िया चड़ते जाता है, और इसलिए इतने सारे सुखों को भोग जहां पर है वहां पर मनुष्य का रदय फट्चा ऐसे दुख भी दिखाएंगे इतने ज्यादा उपभोग है फिर भी चोरिया तो कम नहीं हुई अब रात में बड़े हैं इस उपभोग में मनुष्य अपने समाधान को खो बैठा मनस्षान्ती को खो बैठा विज्ञान और तक्निकी की इतनी प्रगती हुई इसके आगे एक वाक्य जोड़ा जा सकता है कि इतनी प्रगती हुई कि मनुष्य ने अपने जिवत को स्वर्ग बना दिया पैसे दूसरा भी वाक्या उससे जादा जोड़ से जोड़ा जा सकता है कि मनुष्य ने अपने जीवन को भिउसा करने वाला सम्वार को जन्म देने वाला नारे की जीवन बना दिया तर्गनी की बनी प्रगत हुई तो नहीं नहीं जिवान मुनुष्यों खोच के निकालता है और मुनुष्यों के समवार के लिए उसका उप्योग करने की कल्पना करता है पता नहीं यह कल्पना सत्य में आई है कि नहीं आई है कि अभी किसी ने देखा नहीं है लेकिन होनुमाद तो सब लोग करके हैं मिद्न्यान के ही कारण अणवस्त्र पैदा हुए ज्ञान के विस्तार का उपयोग दुनिया को सुखी बनाने के लिए कम हुआ दुनिया को नश्ट करने में ज्यादा हुआ ज्ञान बड़ा तो लालज बड़ी है क्योंकि साबर क्या आगे है कि एक ऐसे ही फिल्म आई थी परियावरन विशेपर फिल्म बहुत पहले दोजार नौ में तुल एक फिचर फिल्म और उसमें कोई कठावस्तु अगर नहीं थी कि सभी देशों के जो प्रमुक थे शासन प्रमुक न्यान की विमिन्न शाखाओं में जिनका व्यासन नहीं ऐसे विद्वान चिंतत शास्त्रत लिया आज की परिस्थिति के बारे में उन सब का मत लिया गया था और अंत में निश्कर्शरूप में और यह बताया गया जब कर दो पहिर्म एक जगद चल रही थी कुझे कारिकर में जाना था प्रीज स्पिरट का आउकास था इसलिए मुझे कमरे में बिठा दिया गया और चोकी कारेकरम बढ़ा था उसकी व्योस्था में सारी कारकरता लग गए मैं अकेला रहा तो वो कारेकरता जानता था इनको अ उसमें वो कहता है कि पहले मनुश्य के साधन मरिया दित थी इसलिए वो उसको जादा प्राप्त करनी की ताकट ही नहीं थी तो दुनिया में जो बहती उर्चा है जो बहते रहती है उससे निकालो वो कम नहीं होती आते सुर्य प्रकाश है उप्योग कर लो कल फिर से है कि हावा बहती है चक्की चला लो कल फिर से वहीं थी वो कम नहीं होती है उसकी आप उर्थी सुर्ष्टी के दवार उक्ती नहीं थी उसका उप्योग करके वो अपने जीवन चला अपने जीवन को चलाता था अधिक से अधिक अगर वो कुछ सीमित भाणार उर्जा के हैं उनका उप्योग करता था तो जमिन के उपर लगड़ी जमिन की नीचे कोईला इससे ज़्याद उसकी पहुच नहीं थी अब विद्यान प्रगत हो गया और उसके हाथ में द्यान आ गया साधर आ गया कला आ गयी बुद्धिया गयी और सवस्कार वही रहे तो अब वो सब कुछ उप्योग करते जा रहा है दुनिया की जो स्खाई भांडारों की उर्जा है उसको उन्होंने खतम करना शुरू कर दिया है तेल खतम हो रहा है वहला खतम हो रहा है और इसलिए एक तरफ उर्जा का संकट पैदा होने जा रहा है दूसरे तरह इन भांडारों के खतम होने से और विश्व के और समुरचदा में जो कमी आती है उसके चलते परियावरण का प्रगोप हो रहा है तो इसके कारणा हम है हमको त्याग और सहियम के मूल्य पर चलना पड़ेगा हमको यह समझना पड़ेगा कि हम प्रकृती के एक अंद्ध है प्रकृती के स्वामी नहीं है ऐसा हो कि दुनिया कितनी निकट आ गई है है चैना यह हं कही भीलगे आज जिसको अंगरे जी में रिपोट एलिया करते वहां तक रहते करते हैं कि जुए टैर कर जाते है आग दोसे हम अपने पडोरों सई सर्थ हो अतरे और यह जाते हैं कि अच्छे रास्ते बंगे रास्ता क्रॉस करके अपने पड़ोसी के भर जाना बंदोंगे कि अपर इतने दुनिया पास आई पास आते आते दुनिया ने दो विश्व उद्धा कर डाले और तीसरे का खत्रा मटरा रहा हुआ कि था कैते हैं कि एक अलग रूप में तीसरे वाजबता चले है है यहाँ पर मार कट होरी, और पर मार कट हो कि यहाँ असलख आगयो जुक तो इसमर्स पर रेमता मेटलों करता है सिंता प्रकट और विघ्षान के लोग इधिल शिक्षकर और वहां जोगे शरकार को को और सभी में कोल इतना प्रगत हो गयाँ इतने निकट आगे कोई ढ़िए लोक ज्यान की कक्षा का इतनी बढ़ गई क ट्रवात मनुअ नहीं हुआ ७ का लिए हुँसा बंद हुई नहीं हुआ मैं उगयरवाधियों का संकत चला गया नहीं चला गया वह बढ़ते चला जारा है विश्व का एक संदर्व है जिसमें धनबल विश्व का बढ़ा है साधनबल बढ़ा है उसके कारण मनुष्य का अपना बल भी बढ़ा है आयू मर्यादा बड़ी हो गई है रोगों से मुक्ति मिल गई है अधिक स्वस्था बन सकते हैं सब लोग और ज्यान भी बढ़ गया है परंतु परिणाम क्या हो रहा है विवाद बड़े कल बड़े हैं खुन खराबा हो रहा है यह दुसरा संदर्व है अज़ा क्यों हुआ है कि तो अपने यहां ऐसा कहते हैं कि यह दृष्टी का परिणाम है कि सबको यह प्राप्त होने के बाद भी परिणाम क्या निकालना है तो अमारी बुद्धी पर है न तो जिसकी दुष्ट बुद्धी है वो क्या करता है विद्या विवाद आए धनम मदा आए शक्ति परेशाम परपीड़न आए ज्यान बड़ता है उसका उप्योग विवा कि सब गलंग कि संकार में चलता है अत्वा उसका उप्यों करके लोगों को आपस में लड़ाने के लिए जो करना जहें वो करता है कि चल रहा है अपने आप नया नया मन गड़ंत ऐसा कुछ रच कर उसको कच्चे दिमागों में भरकर उनको एक दुसरे के द्वेश्टा बनाने का काम अपने आतों चले रहा है सारी दुनिया में चलता है या साधना अन् सोशील मेडिया जैसा अच्छा साधन, सारी जानकारी मिल सकते हैं एक दुसरे से संवाद कर सकते हैं ऐसा ही होना चाहिए इसा नहीं होता त्याइज जनकारिया ब्रक्त करका इदर ऊथर बहेशे यह भात हो ती है क्यों विद्ध्या विवादाय धनम्मदाय शक्तिक परेशांपरबिदनाय खलस के दुष्टों की निती वो उन विद्ध्या का उसका परणाम ने वो साधलों का प्रताप नहीं है प्रताप है इस दुष्ट बुद्धी का लोगों का जीवन अच्षा करने में करने में करते है और बलका उप्योग दुर्बलों को सुरक्षित करने मी करते है । मैं यह दुष्टी का परणाय है हम यहां दुर्टा और सज्जन कहा हैं लेकिन हमको विनाकरण किसी को दुर्टा कहने की आवश्चता नहीं है वैसे दुर्टता होती भी नहीं है प्रत्यक मनुष्य हम ऐसा मांते हैं संग के लोग कि मूलता अच्छा मुश्य होता है कि बहुत ऐसे अपवाद दुनिया में दस प्रतिशत लोग होंगे जो पएदाईशी दुर्ट लोग है कि पएदाईशी अच्छे लोग भी दस प्रतिशत ही होते हैं कि बाकी सारा मानों समाज यह परिस्थिती के कारण चलता है यह को बीवाद घुर्ष्ण से भी में उसके जीना है जीने में की लिए जो करना हों को जीने के लिए अच्छा करना आवश्क है वह बहुत जिए आप उठें करता है जीने के लिए बहुत खराब करना आवश्रक है वो खराब करने से पीछे लिए उसको चीना है और समस्या यही है जिये कैसे क्योंकि जिना है सुख से जिना है को सुख से जिना है तो सुख कहा है सामने बुद्धी सी रिचार देते हैं सुख बाहर है कि आज उनको अड़ीया मिला अड़ीया कि जाड़े की दिनों में प्लाड़ा खता हो राली कि आगया है अब हड़ीया में सुख है कि तो कितने घाएंगे कि दो चार पाच दस साथ सब्तर कितने हैं कि सौसो वाले भी खो सकते पुनार जमाने के बुश्यों कि लेकिन है क्या कर दिखा तो एक तो निष्म मिलेगे के लाट सामने मातलगा ब्रतस्त से मूठ होथा उल्टी हो जाथ को कि में ढूभ फ्या कर कर रे है वो अगाल यह श्याजद समय भीहां कि सुख समय है लिकिन सुख है और पता है इसलिए दुनिया हमेशा सुखोश्टी है बाहर की बातों में बाहर की बाते मरियादित संख्या में मरियादित प्रमाड में हैं हमारी इच्छा है हम मरियाद है और हमारी जनसंख्या भी अमरियादित होते चली जारी है घानी जी यह लेते थे कि there is enough in nature for your lead यह बात बिल्कूल सही है लेकिन आज जनसक्य इतनी बड़ी है कि डर लगता है कि विदर देर इस इनफ फॉर अवर लेड़ इतने हम हों गई कि और इसलिए फिर पर्धा करों जीजे कम है आदमी जाता है आवशक्ता जाता है तो दोड़ दोड़ के पहले प्राम्त को जो पहले हाथ मारेगा उसको सबसे जाता मिलेगा तो इसलिए श्ट्रगल है और स्ट्रगल है तो फिर प्याने संगर्श है तो जो बली है वही संगर्श में पीजेता होता है तो ये बल्वानों की दुनिया है, ये दुर्बलों की दुनिया नहीं, बल्वानों की दया पर दुर्बल जीवित रह सकते हैं, और बल्वान कहते हैं कि मुझे जीना है, सुख से जीना है, दुसरा उपाय नहीं है, तो दुर्बलों का उप्योग करूँगा, जो उप्योग को खाती है कि सामान्य बुद्धी से दुनिया को देखेंगे तो यही सकते होता है कि लेकिन सामान्य बुद्धी से दुनिया को देखना यहने जानवरों की बुद्धी से दुनिया को देखना है जिने के लिए विश्रामी चाहिए जीने के लिए बशना पड़ता है जीने के लिए वच अपने के खत्रे को डरना और रहना कि आप कि और शब करने के बाद में सवसाल के बाद तो मुझे अगा ही कुछ होते हैं पाच पास्सो साल जीने वाले जीव उसके बाद वो मरेंगे ही हमर कोई है नहीं इसलिए मेरे बाद मेरो इसकी गैरंटी क्या है तो मेरी अपनी कोशिकाओं से उत्पन्न मेरे जैसे जीव पढ़ सवान्यव दे में साद बंदी यहीं है इसके लिए जिनायम पोषुकाय के से जव जद्मा लेता है वो वीचली ने करता है हम याँ सफिक नकर जद्मा मिला है जड्म मिलने के बाद जो when लगिए भूक लगिया तो जए खाना मिले जखायें बोवल और जोह से तैंट आधा है लाखी पड़े पत्तर बड़े दोगता भी नहीं है क्योंकि प्रोटी छुट जाए है कि अब ने बुद्धी कि उसको मालूम नहीं उसके इतना वालूम है मरते जन तक जिना है उसको मरने का दुख नहीं है जब मुर्थ्य आएंगे मर जाएंगे हो क्या है जन्मे के उपत cricket रता हूं कि विचार बंद करेंगा तो मनुष्य मुश्य नहीं देगा को एसा हो गिया है यह जो हमको विश्व के संदर्म में द्वाई त दिखरा यह उसका पर आपके उसक्का ने कि एकPMर्याद आके बाद दूनीया ने विचार करना छोड़ दिया अपनेया का ता है कि इंद्रों विरोचन गए वैवों की शिखर पर दोनों समाज थे असुर और देव कुछ कमी नहीं थी कि सब सुख भूतिक सुख आप जोड़के हाजर दी इप्चा करने पर लेकिन मन में कोई सुख नहीं समाधान नहीं रात को नहीं नाती नहीं कुछ तो नींत तृष्टना है क्या ही यह भी समझ में नहीं को गये अपके गुरुओं के पास ब्रहस्पति के पास इंद्रा और वी रोचन गया शुक्राचारी के पार से पूछा कि ऀस्तिति का किया जाया है अजरे समाज को सब कुछ पलब्द सारे समाज सब की यह स्थिति को दो देवगरु जानने के बाद कुछ भी जानना शेष नहीं लेता आत्मा को का पाने के बाद कुछ भी पाना शेश नहीं देता पाने की इच्छ भी शेश नहीं देता है अनुष्य सम्पूर न सुखे हो गया तो दोनों वलकल धारण करके हाथ में समिधा लेकर गुरू के पास गुरू के राते ब्रह्मा जी को आवान करने के लिए गए उस समय के गुरू ज्यादा समिधा एक कोने में रखकर दोनों आकर और पदमा समने पढ़ गये हैं तो ब्रह्मा जीनि का कि शिश्य भाव से आयो क्या सिकना जाते हैं उन्हें कि हमने ऐसा सुना कि आपने आत्मा को देखा है जो अमर है शाश्वत है कभी मिटता मरता नहीं जिसको पाने से कुछ भी प सभी युव शाध्मा आथे तुम देखना जाते हैं तो देख रहे हैं तो केसे दिख रहे हैं आखों से देख रहे हैं आखे तो इंतर एढमाशन Buddh मेर देखने वाला को अ और मिलव ऑन का अभा हो में जो मैं चरण और उसको काईसे देखना West तो विरोचन को खड़ा गिया इंद्र ने कि मैं तुम्हारी आखों में देखकर बताओ को देख रहा है तो मेरे आखों में देखकर बताओ मेरे आखों में को देख रहा है दोनों ने एक दूसरे के आखों में आखे डाल कर देखा तो अपना ही प्रतिविंबर देखता है इसके लिए जो करना है करो वही सब कुछ आई कि आनंद में दोनों वापस निकले वहितर नदी पार करने के लिए नौका में बेटे इंड्र देख रहाथ आप नदी के प्रशानत जल में अप्रा प्रतिभिंबा और देखा कि नौका के चप्पू चलने लगे तो तरंगों से प्रतिवूंबत नश्टा हो गया इंद्र ने सोचा यह आत्मा तो अब रहा है और हमने तो देखा अभी आखों में भी देखा जल में भी देख रहे हैं वो तो नश्टा हो गया तो कुछ तो गड़वड है ब्रह्माजी ने बताया पहली थी और हम उसमें हो गया बहुत दूर आया वह इतरली पहार करके प्रह्माजी को मिलके उन्हाने बताया आखों में देखने वाला को ने देख लो मैंने देख लिया मेरी जो आखे साब है मैंने अपने आपको देखा है मैं तो नहीं आगे आगे मैं सोचुना नहीं यही सकते हैं है कि यह जो जितना मैं मेरे हिसाब से जान सकता हूं प्लिunk想 सकता हूं जितना मैं अपने आपको बनाएंगे और जो हमारे शरण में हैं अपने आपको हमारी उपयोग के लिए साधर करते प्रस्तुत करते उनको हम रखेंगे बाक्यों को ने रखेंगे वह हम रक्षा महा और अक्षा सुझा और जिनों ने आगे सोचना ब्रबाजी की प्रतर वापस गया ही था फिर से वो प्रश्ट्व के सतत अनुसंदान को उस साउस्कुर्टी ने लोगों ने जारी वो रुखे नहीं पूर्ण सत्य प्राप्त होने के बाद में उन्होंने का कि यह मुझे मिला लेकिन तुमको मिलना है तो तुम प्राप्त करो क्योंकि यह सत्य ऐसा है कि देखने वाला अपनी दुष्टी से तो उसको देखता समझ्ता है मेरा समयन तोम्हार विब्लक करनी मैं ने ऐसा किया तो मुझे समझ में है तुम ऐसे करके देखो तुम को क्या समझ में आता है तुमसम ए जुछ लेकल दीए लाटेगी सत्य के सतत अनुसंधान का देश है हुआ हिंदुत्व सत्य के सतत अनुसंधान की परंपरा का नाम है कि जारों वर्षों तक ये काम करते करते हैं अज हिंदू समाज ठक गया है उसकी ठकाम दूरोकर वो जागेगा तब पूर्वी से सतकुनित अधिक तेज से सारी दुनिया को प्रकाश देगा अब इस अधूरी दुर्ष्टी के कारण इसके पार कुछ नहीं है परिणान यह हो मत रहे है कि जो जिखता है मों तो सब अलग है जैद आप सुंद modulation मन विचार कर रहे है इस माई ऑट लो कि बुछ तो हर जो चीज दिखती है वह एक है कि वह अनिक है पहले में देखता हूं उसको तोड़ के फ्रैग्मेंटरी एप्रोच तोड़ते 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 में पहुंच गया कणों तक एक सबसान तक पहुंच गया अब आगे क्या होगा पता नहीं कर इतने छोटे कि वह उर्जा है कि करने यह भी ध्यान कि देखता हूं और इसलीए मेरे साहरतो के लिए जो उप योगी वहू सॉत HU थोप उन्यट्रय वांचर वेर्य० तो ब्हें की मारत आती है उसके बाद सवारथ की बात आती है सौंधzerा होता है है कट्थ नहीं होना चाहिए इसलिए सबको एक यूनिफार्म में ठूसने का प्रयास करने का कट्टरवाद वो तीसरी समस्या होती है यह साना चल रहा है विश्वाने के आज का यह संदर्व पर्यावरण को मैं अपने स्वार्थ के लिए चाहे जैसा चूसता हूं कल की फिकर नहीं करता हूं ना अन्य लोगों की फिकर करता हूं मेरा जीवन चलाने के लिए मैं आधी दुनिया को जिसको साउथ साउथ कहते हैं उसको चूस कर मैं अपना जीवन चलाता हूं कि मेरी चार प्रतिशत जनसंक्या के लिए दुनिया के 40 प्रतिशत संसोधन में प्राप्त करता हूं नहीं मिलते हैं तो जबरदस्ति करता हूं विश्वकी एकता के नाम के सब को एक जोला पहने की बात करता हूं अपना डंडा चलाकर उस एकता की आड़ में अपने प्रबल देश बने पिछले हजार वर्षों में दुनिया में सामर्थ संप्रण बने देशों का सोच समझकर योगतान जा रहा है कुछ तो हुआ है एक एक समर्थ हुआ उसने कुछ ना कुछ दिया है दुनिया कि अने बातों के आधार पर देश बने संप्रणायों के आधार पर भाशाओं के आधार अर्था・ व्यवस्था के समानत आके आधार पर कई प्रकार से तरह तरह के देश राट्र बने बड़े हुए दुनिया और मिट्टी में है लेकिन लिकंपि ऑन सोच समझ्ज कि जिया लिया वायर्व आपांता दिया मुख्यवाय उन जो लेना था ओने के लिए उन्हों परन कर बार को क्यों चिए जुए ऑज सनी पारी δ 않아 चज कने ऴाहसर्च कर देना कि रशिया महाशक्ति बनी क्या किया hiring a music USA कर रहे हैं चीन बनेगा क्या करेगा घ्लक मिल रही है है कि दुनियां वरमें अपना डढ्यड़ा ना बड़ी बड़ी तात्विक सुंदर सुंदर भोषणाय करके उन के आड पे दुनिया के निरी हो और बोले देशों को अपने अधीब करके अपने स्वारतों को पूरा करना है। इससे दूसरा कुछ किया है गया। देनी की बाते बहुत की है लेकिन खुदों के कुछ नहीं दिया है। तब कही न कहीं से दबाओं में बज गए। इसलिए देना पड़ा इसलिए दिया है। आज के विश्व का संदर्व का सोचते हैं तो उस संदर्व में ये दूसरी बहुत खतरनाक एक परत उस संदर्व में है जिससे सारा विश्व तरस्त है और हृत की भूमिका इन सब बातों को निरन दिशिद करके कुछ करने कि crying आइस कि भारत पहले से उसे हैं भारत का ईश्व अफ्रस्त करते हैं भारत लाव कैसे हैं कि इन भरत थे जिनके कारणां बारत है एक सब को पता है कि शकुंत लागा पुत्र दुश्चंत का पुत्र भरत चक्रवर्ती कि एसा निर्वय कि शेर के जबने को खोलकर उसके दाद गिता था और इतना सारे जंगल के पशुक्षिये और वनवासियों का मित्र कि वो उसके साथ खरते थे शेर को कुछ नहीं लगता था एक छोटा वालक अपना जबना खोलके दाद गिल रहा है वो उसको करने देता था यह मित्रता थी इतना प्रेम का और इतनी निर्वय का थी और परिट था चक्रवरती समराट बढ़िया उसके कारण हम भारत है शक्ति संपन्न का दूर्बलों की बात दुनिया नहीं सुनती सबसे पहला करता हुब भारत का ही रहना दुनिया में कुछ करना आए तो हम उस चक्रवरती भरत के भारत है अपने आपको बल संपन्न सामर्थ संपन्न सब प्रकार से वह बहुत संपन्न अपने आपको बनाना होगा लेकिन हम केवल वैसे नहीं है दूसरे एक उससे भी प्राचीन भरत थे बहुत प्राचीन भरत उनको जड़ भरत भी कहा जाता है वो राजर्शित है महर्शित है और दुनिया की निस्सारता और दुनिया का मिध्या पंध्यान में आने के बाद वो जो ब्रह्मा भाव में वीद हो गए तो जड़ बन गये किसी प्रटना का उत्तर नहीं खाने पीनी के सुने लोगों ने उनको क्या डिसेबल्ड केते ना ऐसा समुझ लिया एडिकाट कुछ लोग दया करते हैं एक बार एक राजा ने देखा कि निठले बैटे हचे अच्छे अट्टे-कट्टे है तो अपनी पालखी ने उनको जोत लिया चाव बार्जी उटा सब के साथ कि अब क्या जिसने जो खाव करते थे जो अपनी इच्छा इच्छा भी नहीं थी कि उटा ही पालखी चल दिये सब के साथ चार कहार होते हैं ये उसमें एक लेकिन ये चलते थे तो किड़ा को पड़ा आ गया तो कूद जाते थे लिना किसी को दक्का दिये चल रहे वो बिन किसी को दक का दिये चल रही इधर थक्के भरने मैं आ जा अEnt हुद हासे तो उसनी ने को डाटर बैडने के बाद ये बोल पड़े न अंजरसंट कि राजा तुम किसको क्या कह रहे हो तुम क्या हो मैं क्या हो यह दिखता है वो है कि नहीं यह तुम जानते हो क्या है ऐसा उन्होंने उपदेश करने के बाद उनको बता है कि ऐसे महान तत्व ने राजर्शी थे सब चोड़कर विश्वा के सत्य को पकड़कर उस सत्य के आचरण पर चलने वाले लोग डाली देंगे मूर्ख सम्झेंगे परिश्रम करने को लगाएंगे तो भी सत्य में लिठा इदर नहीं होते है जिवन का वही उत्वेश है सब्ते पर चारण यह भी भारत उस भरत से जिए भी भारत है और अशा दोनों होने के कारण भरत बाहुबली का भी अपना भारत है अपने सामर्थे को सिद्द कर दिया माई और वो उन्हे श्रुमासंका विमार भाई ने किया जो जीतेगा उसको सिवासन मिलेगा जो मरेगा वो हारेगा ऐसा था या जो हारेगा वो मरेगा ऐसा ही था तो उन्होंने अपने भाई की दुर्गती कर दी और अंता में उसको उपर उठाया पटकने के लिए उपर उठाने के बाद उन्हें मन में विजार आए में क्यों करना हो राजय के लिए भाई को मार रहा है उन्हों उसको सावधाली से नीचे रख दिया और कहा कि राजयी तुमको अपने बल का घर्वता मैंने बता दिया तुम बल से मुझे प्रहित नी करते हैं लेकिन यह किसलिए कर रहे हैं अपने बल का उप्यों यह ऐसे सुक के लिए जो चड़ा भंगोर है मुझे तो दुनिया का उच्च बहुत प्राप्ता करना है वैं उसके लिए हूँ राजयतों करों सुक परोक करना है उस भरत से भी हम भारत है हमारी भूमिका हमेशा यही रही है और यही रहना पिक्षित है स्वामी वेवे का नंदा कहते दें कि यह भारत तुमारा जन्मा दुनिया के सुखो उपभोगों का उपभोग करने के लिए नहीं है कि तुम तो काली माता की बलिवेदी पर बांदे हुए बली जाने वाले पशु हो जाग के लिए तुमारा जन्मा है लोक के हित के लिए तुमारा जन्मा है अपने सार्त के लिए नहीं दिरभय बनो और मा की प्रार्थना करो कि मा मुझे मनुष्य बनावा पुर्वजना हमको बढ़ा करका है एक तरफ बहुत अच्छा है दूसरे तरफ बहुत ही बच्छे को भी बिगाड़ देगा ऐसा वुरा है क्या इस दुनिया में सुख मिलने ही वाना इसे रहने वाला है हमारे आज पर तो तुकी ऐसा नहीं है इस दुनिया को समझो जानो बहुतिक जार प्राप्त करो चड़ वस्तूका भी जार प्राप्त करो जीवन जीना है जीवन से भागना नहीं है ये निश्य जेश है विठ्न है असार है लेकीं इससे भागना नहीं इससे जाना है और इसलिए सौत साल तक कर्म करते करते जीने की इच्छा भारण करके जी. लिए कुर्वन्य वेह करमाणी जी जी विशे चतSon कि अविद्या से इस जीवान को हम सुखकर बना सकते हैं सुखकर यहने हमको जो लक्षा है उस परवस्त्य को प्राप्त करना उस प्रावर्म सब्सक्राप्त करने के लिए हम समर्ख बने और विश्व का प्रत्यक जिव उस गदर पर चले कि ऐसाँ बनाने के लिए जैसा जीना चाहिए उसके लिए अविद्या इसका उपयोग्या करना इस साद्युद्धिसे करना ज्याना ये दानाईचरक्षणा है एसा जिना और इस प्रकार मुर्त्यू के भैके परे होकर आध्यात्मिक साधना के द्वारा विद्या के द्वारा हमको अमरत्व की प्राप्पि कर लेगी अभी जीवन का तरीक है हमारा और इसलिए जीवन के सब अंगों में हमने उत्कुरुष्ट्रम आधर्शकों प्रस्था पिक किया और कीन हजार वर्षों तक दुनिया का आर्थिक बौद्धिक सब प्रकार से नित्रुप किया है कि वही हमारी भूम का रही हम ने तुम तो इसमेर ने किया सारे दुनिया पर हमारा सामराज्य नहीं था कि सामराज्य वहीं के लोगों का था हम अधर्म का नियंत्रन करते थे धर्म को स्थापन करते थे रावन को जितने के बाद राम वहां बसे नहीं कि रामने विभीशन को राजा बनाया है हापस आ गए है कि कवरों का निप्पाद करने के बाद संपूर्ण पृत्वी के चक्रवरती दिट्रिन नहीं बने दूसरे राजय सुरिये अद्ने में उन्होंने अर्जुन को अफगाणिस्तान के बाद द्रोग दिया हुदर मत अ कि राकक चारों बही गये वहां तक भारत की सिमा उसके परें कोहीं निजाएगा व क्यों इसलिंज है कि हमको दुनिया को देना था कि दुनिया को देखने कि हमारी तुष्टी कि माताच पार्वती देवी पिता देवु महेश्वरा बांदवास शिवबक्ताष्ट स्वधेश भूवानत्रयम यह अपना देश है ऐसा हम दुनिया को मानते है इसमें हमारा आपका अलग-अलग नहीं है आयमनी जह परोवेती ग यह तापने वीकास सबका विकास साथ के सबके विकास के लिए अपने विकास का बलिदान देने के लिए भी तग्यार रही जीवन पधाती हमको सिकhane आए यही अमारी भूमिका है उसके लिए आवश्यक अर्धक Priceकामका धर्म के कि अनुशासन में संतुलन्ट साथे का काम है। हमको दुनिया को सिखाना है、 हमको दुनिया को धर्मत देना है, यह हमारा प्रयोजन है। यह नहीं विवस्ता है, हमको देनी पढ़ेगे। ज्यान विद्यान तकली की बढ़ेगे और बढ़नी चाहिए। लेकिन मनुष्य यंत्र नहीं बना चाहिए, खत्रा यह है, आप आर्टिफीचल इंटीजेश भी आगया, इसमें लोग कलपना करने लगे, ओरीजिन नाम की, वो नाम का उपन्यास आया है, डैन ब्राउन का, वो जो दाविल्सी कोड़ वाला है, उसी का उपन्यास, अपढ़ जाएगी, अपने ही करमों से अपने को ही खा जाएगी, और उसकी जगव मशीन से लेंगे, अभी होने लगा है, आपके अंदर धक्तु के स्टेंट है, आपके हाट के अंदर एक बैटरी है पेस में करो, आपकी जीमन को चला रही है, एक्स्टेंडेड बोनस देगी, आपक हो रही हो कहते हैं, एक समय रहेगा मनुष्यों और मशीन का हाइब्रेड, बात में मशीनों की दुनिया, उसकी कोई कर्पना कर सकता है, कैसा भया हो एक चित्र भीष्य का, यह भय नहीं रहेगा, तक्निक की प्रगति होगी, मनुष्यों को उप्योग करेगा, लेकिन वो त तक्निकी मानवियत तक्निक रहेगी, स्वावी मनुष्य रहेगा, क्योंकि मनुष्य के मन में परमात्मा का वास है, परमात्मा विश्व में विभिन रूपों में प्रगट होता है, मनुष्य के रूप में उसका अस्वाद लेता है, और मनुष्य के रूप में मनुष्य स् है कि यह भूमी का भारत ती है और इसलिए भारत को पहला का मैं बढ़ा होने का समर्थ होने का पहला का मैं सवय्प को जानने का नहीं तो आज इस इस बात को ही आहां, दुबर हो गया है, नहीपधी तो जानती हैं here हम बताते भी नही और हमारे पड़े के हांबेक लोग ऐसे हैं, कि उनको ही इत बातों का गंदा संट नहीं है, अगर हम ने कहा ल कि हमारे पास कोई झ्यान कोई विदिया का तो हसते है तो बहास करते है विरोवी मोर्थ हुआ पिशकर कि जो कुछ अच्छा है वो बाहर से ही ऐए एसके स्णरा है लेकिन जो अच्छा बाहर से आया है उसके मूल में जाते तो वो अच्छा वाहा है यहीं से घया है ये जी कभी जो हुआ कि अ kinda कर लिया है यह कि उन्हों को चाहिए निजिज्ञद में हमको देखना नहीं उसको जाना नहीं उसको कचणा बीटिम था ऐसी वुृति वाले जारण करके देशकाल परिश्चित नुसार एक नया जीवन अपने शाश्वत सत्य संपूर्ण समग्र एकात्म मुल्यों के द्वारा दुनिया को देने के लिए बल संपन्न अपने आपको बनाए हमको इन सारी समस्याओं का उत्तर पहले भारत के अंदर देना पड़ेगा बेद का उत्तर हमको समानता से समरस्ता से देना पड़ेगा तारित्र का उत्तर हमको सम्रुद्धी से देना पड़ेगा वो सम्रुद्धी नीती के साथ आएगी ज्यान विद्ञान के खे els 사용 बढ़ाई शैक्तिम फोगे हमपढको करेंगे नील नभ के अर्थ भी हो शेत्र करेंगे लेकिन सारा इथिक्स के साथ हमारे विद्नान जानले वानरी होगा जान देले वाला होगा is कि अपाने हैस्ने करना पटेगा हाखनो पूल आप को इसा बना पटेंगा पॉल आपको दिश्वार्दी बना। लेकिन आज से अभी से इसी क्षट से मेरे अपने जीवन को मेरे घर परिवार की जीवन को तो मैं ऐसा बना सकता हूं ना यहां से हमको प्राणम्ब करना पड़ेगा मेरे घर में और मुझे स्वक्य गौरों का पता है उसके साथ मैं एकाकार हूं उसको लेके उन शाश्वत मुल्यों के आधार पर आज का देशकाला परिस्तिती नहीं अनुरूप भेद मुक्त स्वार्थ मुक्त जीवन में जी रहा हूं मैं जितना ले रहा हूं उससे ज्यादा दे रहा हूं में नुक्ति यहां को रूखेज हों जब आएंगे हम हात लगाएंगे है हम पहले से ऐसा कियेंगे और प्लियार इंद्नाद शेत्र में आगे जाना अपनी बातों को स्थापित करना गाल की लोगों कि सही बातों को सहर्ष स्विकार करना आनो मंतरा कर तो मुवें तो पुतम करती हैं बाकी लोगों के विचारों को वीवेक से स्विकार करनी की बात की ज्याधा कमी नहीं है अब हम अपने विचारों का सन्थ्प सम्झें उसकी परक्ट करें, उसकी परिक्षा करके युगा रखे जो पुराना है उसको युगानुकूल बना ले और जो नहीं हो सकता उसको छोड़ दे डिस्संकोच कोई उससे हमारी प्रचिष्ठा पर आज नहीं आती है जो सही सत्य कि लो कहीं तानुकूल है और रखना है कि दर्म में ढुंखकर दर्म देने के लिए हम को सचा धम. और अपने प्रेम से सब को जीतना है शक्ति समपन वह बिना अपने प्रेम को भी दूनिया नहीं समझेगी यह द्हान में रखिये अपने प्रेम को हमने दिया बिना शक्ति के लोगों ने उसको मजबूरी समझा उन्हों ने उसकी कीमत वसुल की हम शक्ति संपन्न होके शांती की बात करने तो सब समझ जाएंगे देखेंगे इनको कोई जरूरत नहीं हमारी हमारे देश के तंत्र नीती सब बातों की रचना इसके अनुसार होनी पड़ेगी स्वतंत्रता के बाद अपने संविधान की रचना करते समय अपने संविधान करताओं का यही मानस था उन्होंने परंपरा से हटकर अनेक बाते की उन्होंने परंपरा के अनुसार भी अनेक बाते जिम्विधान में रखी है क्यों रखी है इसलिए कि ऐसा भारत ख़़ा करना है जो संपूर्ल विश्व को उसका खोया हुआ संतुलन वापस देने वाला खोये हुए भाईचारे का साक्षापकार करना देने वाला क्यों परोपकार करें इसके लिए एक कात्विक प्रत्कषा आदार उन्होंन भूतिका देने वाला एक विश्व गुरु भारत अच्छा पक्का सचा रारविक बनके दुनिया को अपने शक्ति के आधार पर फिर से प्रेम सिखाना पड़ेगा अब ते प्रेम सिखाना पड़ेगा कि दुष्ट्र लोग आएंगे कि दुष्टों का उत्तर देना अथोचित करना पड़ेगा हमारी उत्तर देने से उनका विनाशनी होगा उनका उद्धार होगा इसाम करना पड़ेगा कि अपने ही दिर्मीत रवरो नरक में वो पड़े है उससे उनका उद्धार करना पड़ेगा लेकिन पहले हमको अपने ही दिर्मीत माया भवर से बाहर निकलना पड़ेगा कि बहुत अच्छा गीत है भारतोर्श के लिए तु कौन खा कौन है कौन होगा अरे तुझे होश भी कुछ नहीं है है तु अवश विश्व भी सोच वशा कहीं शांतिका तो पता भी नहीं है संवान्य संवराट सारे भोनका कनक गर्वकत्वम अरे तुझ वही है सोहम अभयपुर्ण हुपकार कर दो नफिर देख तेरे बगर कुछ नहीं है यह जैसे एक व्यक्ति के लिए आत्मसाक्षातकार की बात है वैसे संपूर्ण विश्व को लड़खणाते विश्व को विश्व का हरदेश जब भी दिख भ्रमित हो लड़खणाया सथ्यकी पहचार करने वहां हमारे पास आई भूमिया हर दलिट को पुछकार दी हर पति के इस सत्व का साक्षात का लेकर उसकी दुर्ष्टी के आधार पर युगानुकूल जीवन का उदारन हम सबको बनना पड़ेगा व्यक्तिशा समाज और राष्ट के नाते भी और उसके आधार पर अपने मैंत्री में सबको बाहन कर लेकिन यह जान कर कि दुनिया शक्ति के बाद ही मानती है उस शक्ति की आरा धना करते हुए विश्व की इस दुविधा में से उसको बाहर निकालना है जो त्यान जो साधन संपन्नता का काल और जो बल विश्व के लिए संकट पैदा कर रहा है वही त्यान वही बल और वही शुष्पैग्या का साधन प Muse Cristian West ले स्वत्म ने स्टंदरता का साधन ने उंद्नाती यही भारत भूमी का रहेगी भारत उसके 1 को दालते हुए तैयार हो रहा है भारत की इस गति को बढ़ाने का काम इस दिशा में अपने चिंतन और वृति को बढ़ा कर हम लोग करें इतना एक निवेधन आज के समय आपके सामने रखता हूं आपकी चिंतन के लिए चिंतन इसका कीजिए अभी से प्रारंब कीजिए धन्यवाद अभार दर्शन हेतु हूं पुना सुनिल भाई बोरिस अभाई